सीएम नीतीश ने स्वास्थ्य विभाग के उन्नीस सौ उन्नीस करोड़ की सात सौ बहत्तर योजनाओं का आज शिलान्यास एवं उद्घाटन किया। और सबसे बड़ी खबर ये रही कि आज खुद सीएम नीतीश ने बयान दिया और कहा कि जिन लोगों ने भी मुजफ्फरपुर में अस्पताल की लापरवाही की वजह से आंखों की रोशनी खोई है, उन सभी का सरकार इलाज करवाएगी। इसके अलावा उन्हें आर्थिक रूप से मदद भी की जाएगी। हालांकि मुआवजे का ऐलान तो किया, लेकिन ये नहीं बताया कि आखिर वो कितना मदद करेंगे। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर के एक निजी अस्पताल में पैंसठ लोगों के आंखों का ऑपरेशन किया गया था। उनमें से दर्जनों लोगों ने अपनी आंखों की रोशनी खो दी और कई लोगों को अपनी आंखें निकलवानी पड़ी थी, जिसके बाद से लगातार सरकार निशाने पर थी। और उस वक्त ही विधानसभा का सत्र चल रहा था, जहां खुद राबड़ी देवी समेत तमाम विपक्षी पार्टी के नेताओं ने सरकार, सरकार पर निशाना साधा और कहा कि सरकार को मुआवजा देना चाहिए, लेकिन सरकार की तरफ से रकम का ऐलान नहीं किया गया कि कितना रकम दिया जाएगा। लेकिन आज खुद सीएम नीतीश ने साफ कर दिया कि जिन लोगों ने भी आंखें की रोशनी खोई है उन्हें बाकायदा आर्थिक रूप से मदद की जाएगी और उनका इलाज सरकार की तरफ से किया जाएगा। इसके अलावा इस मौके पर कई और बड़ी बातें उन्होंने कही हैं, बड़ी घोषणाएं की हैं। उन्होंने कहा कि पटना में बच्चों के लिए एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाया जाएगा। इसके अलावा जो पटना एम्स है उसका विस्तार किया जाएगा। इसके अलावा एम्स में जो लोग दिखाने आते हैं उनके परिजनों के रहने के लिए एक भवन का निर्माण होगा। इसके साथ ही उन्नीस सौ उन्नीस करोड़ की सात सौ बहत्तर योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन किया है। लेकिन सबसे बड़ी खबर यही रही कि लगातार विपक्षी पार्टियों की तरफ से ये मांग की जा रही थी कि जो जिन लोगों ने आंखों की रोशनी खोई है उनके तरफ से मुआवजे के बारे में ऐलान किया जाए, लेकिन सरकार ने कह दिया है कि आर्थिक रूप से मदद की जाएगी। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर इन मसलों को लेकर लगातार बदनाम रहा है। चमकी बुखार की वजह से भी मुजफ्फरपुर में सैकड़ों बच्चों की मौत हो गई थी और कई बार ऐसी खबरें आती हैं कि अस्पतालों की गैर जिम्मेदारी की वजह से जो गरीब तबका होता है वो आंखों की ऑपरेशन कराता है, लेकिन अस्पताल प्रबंधन की लापरवाही की वजह से लोगों को अपने आंखों की रोशनी खोनी पड़ती है। हालांकि सीएम नीतीश ने यह भी कहा कि जो लोग भी इसके पीछे जिम्मेदार हैं उन डॉक्टरों पर कार्रवाई की जाएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है अक्सर, क्योंकि डॉक्टरों का एक समूह होता है और बाकायदा कुछ ऐसे संस्थान जो उनका एक समूह है, संगठन है डॉक्टरों का, उन्होंने अस्पताल पर कार्रवाई करने का विरोध किया है। तो अब देखने वाली बात होगी क्या सीएम नीतीश जो इसके लिए जिम्मेदार है, जो अस्पताल प्रबंधन जिम्मेदार है, क्या उस पर कोई कार्रवाई होती? क्योंकि एक नियम के अनुसार एक डॉक्टर जो है वो बारह से ज्यादा ऑपरेशन नहीं कर सकता है, लेकिन उस दिन पैंसठ से ज्यादा लोगों के ऑपरेशन किए गए थे और तमाम प्रोटोकॉल का ध्यान नहीं रखा गया था और कई लोगों ने जो है अपनी आंखों की रोशनी खो दी थी। और इसमें से ज्यादातर जो है वो गरीब तबके के लोग थे जो रोज मजदूरी करके अपना पेट पालता है। तो अब देखने वाली बात होगी कि सीएम नीतीश ने जो कहा है कि आर्थिक रूप से मदद की जाएगी, तो कितना मुआवजा दिया जाता है, इसके अलावा कब तक ये दिया जाता है और आखिर जो इसके लिए दोषी है, जिन्होंने प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया है, उन पर क्या कुछ कार्रवाई होती है। हमारी नजरें बनी रहेंगी, आप देखते रहे जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।
घुटना, कमर दर्द, लकवा आदि जैसे बीमारियों से परेशान हैं, जल्दी संपर्क करें आरोग्य हेल्थ और वेलनेस सेंटर पर। यहाँ फिजियोथेरेपी और अन्य विधियों द्वारा चिकित्सा की जाती है। संपर्क करें सात चार आठ आठ एक आठ पाँच चार नौ नौ पर।